हेलो एवरीवन, आप सभी का RkVillagefriend चैनल पर स्वागत है। आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि npk जो डबल जीरो बावन चौंतीस आता है, इसका किस समय हमको प्रयोग करना चाहिए, किन किन फसलों पर इसका प्रयोग किया जा सकता है और इससे हमको क्या लाभ मिल सकता है और इसके प्रयोग में कौन सी सावधानियां बरतना चाहिए जिससे किसी प्रकार का हमारी फसल पर नुकसान ना हो। तो इस पूरी जानकारी को इस वीडियो के माध्यम से आप जानेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा वॉच करें तथा चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में आने वाली नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर कर लीजिए, जिससे खेती किसानी संबंधित वीडियो जो इस चैनल पर डाली जाए आपको समय से प्राप्त होती रहे। npk 005234 जल में पूरी तरह से घुलनशील खाद है। ये खाद हमारी फसल के लिए निम्न कारणों से बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो हमारी ये npk है, ये हमारे फसल के लिए सभी चरण के लिए बहुत ही आवश्यक है, जिसके लिए फास्फोरस एवं पोटेशियम की कुल उपलब्धता सुनिश्चित करती है, जिसके कारण हमारी फसल में अच्छी ग्रोथ होती है, उत्पादन में वृद्धि होती है, दानों का आकार सुडौल और चमकदार होता है, फलों का आकार बढ़ता है, उनका रंग एवं स्वाद भी अच्छा रहता है, साथ में पौधों में लगने वाली बीमारियों भी इससे बचाता है, जैसे पाउडरी मिल्ड है, आज से ये रोकता है। अब बात आती है इसका प्रयोग किन किन फसलों पर किया जा सकता है। npk 005234 का प्रयोग सभी फसलों पर किया जा सकता है, जैसे अनाज वाली फसलें हैं गेहूं, धान, चना, मटर, अरहर, मक्का। दाल वाली फसलें मसूर, उड़द, मूंग, मूंगफली, आलू, लौकी, कद्दू, तोरई, नेनुआ, गन्ना, केला, फूल गोभी, पत्ता गोभी, शलजम, मूली, गाजर, मटर, टमाटर, सरसों, सोयाबीन, सभी प्रकार की फसलों में इसका प्रयोग किया जा सकता है और अच्छा परिणाम हमको देखने को मिलता है। अब सबसे महत्वपूर्ण बात आती है इसका प्रयोग कितना करना चाहिए। तो 4 से 5 ग्राम प्रति लीटर अथवा 75 ग्राम जो 15 से 16 लीटर वाली हमारी स्प्रे पंप आता है उसमें प्रयोग किया जा सकता है। उसके बाद आता है इसका प्रयोग हमको किस अवस्था की फसल पर करना चाहिए। तो इसका प्रयोग हमको पुष्पावस्था के पहले इसका अगर हम प्रयोग कर देते हैं तो बहुत ही अच्छा हमको लाभ प्राप्त होता है। कहने का तात्पर्य है जो 100 दिन की अगर हमारी फसल है तो 45 से 50 दिन की जब हो जाती है तो उस समय इसका प्रयोग किया जा सकता है। यदि हम npk 005234 के साथ में हम बोरान का प्रयोग कर लेते हैं तो और फिर सोने पर सुहागा हो जाता है।
जितनी भी NPK हमारी घुलनशील अवस्था वाली आती हैं, जैसे उन्नीस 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 हो या बीस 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 हो या डबल जीरो डबल जीरो पचास हो, सभी की अपनी अपनी अवस्थाओं पर फसल में डालने के लिए, प्रयोग करने के लिए आती हैं। तो इनका अपनी अवस्था के अनुसार इनका प्रयोग करने से अच्छा लाभ और अच्छा परिणाम हमको अपनी फसलों में देखने को। जो NPK डबल जीरो बावन चौंतीस आता है, इसमें फास्फोरस बावन प्रतिशत हमको मिल जाता है, जो कि जड़ों के विकास करने में सहायक होता है। साथ में ही हमारे पौधे में जो डंठल होता है उसको मजबूत करता है, जिससे फ्लावरिंग की अच्छी इस अवस्था हमारे पौधे में बन जाती है, जिससे हमारे फसल में अच्छा उत्पादन हमको मिल जाता है। और पोटेशियम जो होता है चौंतीस परसेंट हमको मिलता है, जिसके द्वारा हमारे जो दानेदार अनाज होते हैं उसमें दाना अच्छा सुडौल और चमकदार बन जाता है और जो हमारे फल वाली पौधे होते हैं उसका अच्छा हमको फल मिल जाता है, जिसमें आकार एवं स्वाद सभी अच्छे से हमको प्राप्त हो जाते हैं। इसके मूल्य की बात करें कि इसको हमको कितने में प्राप्त हो जाता है, तो लगभग डेढ़ सौ रुपये से लेकर के एक सौ सत्तर रुपये तक हमको इसको एक किलो हमको प्राप्त हो जाता है, जो एक एकड़ के लिए पर्याप्त होता है।
अब आती है सावधानी की बात। तो सावधानी ये रखना चाहिए, खेत में नमी पर्याप्त होनी चाहिए तभी इसका प्रयोग करना चाहिए, या नमी नहीं तो सिंचाई करने के बाद प्रयोग करना चाहिए। तो ये बहुत ही ध्यान रखने वाली बात है, नहीं लाभ की जगह नुकसान हमारा हो सकता है।
तो इस छोटी सी जानकारी से आप लाभ उठाएं तथा अन्य किसानों के साथ शेयर करें, जिससे वो भी लाभ उठा सकें। ऐसे ही खेती किसानी संबंधित वीडियो के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।